आज सुसांत सिंख राजपूत ने जो आत्मात्या की गटना एक बार फिर से हमको जट्जोड देने वाली है इस मुकाम पर पहुंचा हुआ गट्ती जिसके लाको करोड़ो फेन है जो सफलता की सीडिया चड़ रहा है और वहाँ पर जाकर वो जिन्दगी से हार जाता है तो यह विचार निये प्रस्न है कि हम किस दोड में दोड रहे हैं हम अमारी जिन्दगी का लक्ष जो है उसको क्या बना बेटे हैं तो इस कटना पर मैंने कुछ पंटियां लिखी हैं वो आप सुनना अरे सुसांत आज तु सांत केसे हो गया सीदा सरल स्वभावता आज आकरांत केसे हो गया कामियाबी रोज तेरे कदमों को जैसे चूम रही थी दुनिया बर की खुशियां तेरे चारों और गूम रही थी फिर भी तूने यू सब को मजदार में कैसे छोड़ दिया कि फिर भी तूने सब को यू मजदार में कैसे छोड़ दिया और एक जटके में लाकों फैंके दिलों को कैसे तोड़ दिया ऐसा भी क्या गम था जिसे तू जेल नहीं पाया कि ऐसा भी क्या गम था जिसे तू जेल नहीं पाया और ऐसी कौन सी गें थी जिसे तू खेल नहीं पाया तू अपनी ही जिंदगी पे बोजल के से हो गया तू सितारा था चमटता बोजल के से हो गया मा बाप पे क्या बितेगी तूने सोचा नहीं एक बार भी मा बाप पे क्या बितेगी तूने सोचा नहीं एक बार भी उस समय को याद तुझको आई नहीं किसी यार की दुनिया बर की खुशियां थी गम का दोर के से हो गया कि दुनिया बर की खुशियां थी गम का दोर के से ह गया और राजपुती खून था तू कमजोर केसे हो गया खून के आशूर उला के गम के बीच केसे बो गया अभी तो जिंदगी की भोर थी इतना जल्दी केसे सो गया अभी तो तेरी जिन्दगी की भोर थी इतना जल्दी केसे सो गया कि अंग इनते दोस्त तेरे तू किसी को भी बुला लेता साइद कोई आके तेरे सारे गम को बुला देता जिन्दगी अनमोल तोपा तू ऐसे केसे जूल गया कि जिन्दगी अनमौल तोपा तो एसे किसे जूल गया और आत्म हत्त्या महापाप ये बात किसे भूल गया किसे भी हालात हो पर एक बात बिलकُल साफ है और माफ नहीं कर सकते तुझको ये सरासर पाप है सबक लो इस गटना से फिल्मी दुनिया में जोल है कि सबक लो इस गटना से फिल्मी दुनिया में जोल है ये चका चोंदे है बाहर की अंदर से पोलम पोल है कितनी भी उचाई छुलो आखिर में सब जीरो है कि कितनी भी उचाई छूलो आप इस में सब आखिर में सब जीरो है और जो डिप्रेशन को जेल ले बस वो ही असली हीरो है पेशा ही सब कुछ नहीं है संतोष भी कोई चीज है और सोहरतों की ये बुलंदी बर्बादी का बीज है सोहरतों की ये बुलंदी बर्बादी का बीज है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो भी नहीं है